13 सितंबर से पितरपक्ष शुरू हो रहा है जो हिंदू धर्म के लोगों के लिए बेहत खास होता है पितरपक्ष पितरों और पुर्वजों को याद करने का विशेज समय माना गया है जो 16 दिनों तक चलता है हिंदू कैलेंडर के मुताबिक इसकी शुरूआत भादरपद महीने की किश्रपक्ष के पूर्णिमा से होती है और अमावस्या पर खत्म होती है इस साल ये 13 सितंबर से शुरू होकर 28 सितंबर तक चलेगा मानिता है कि गया में फल्गो नदी के किनारे पितरों का पिंड़दान करने से उन्हें मोक्ष की प्राप्ति होती है इसके अलावा पित्रों और पुर्वजों को मनाने और उनका आशिर्वाद लेने के लिए उनके नाम से श्राद, पिंडदान और ब्रामनों को भोजन कराये जाता है साथ ही गंगा में पवितिस्दान करने का भी रिवाज है धार में माननेताओं के अनुसार पित्रों को श्राद और पिंडदान करने और ब्रामनों को भोजन कराने से पित्रों की आत्माये त्रिप्थ होती है ये भी मानेता है कि इस दोरान कोई भी नया काम शुरूर नहीं किया जाता और नहीं नए कपड़ों की खरिदारी की जाती है